हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपके सामने आज यहाँ पर तीन नंबर दिखाई दे रहे हैं, तीन तस्वीरें दिखाई दे रही हैं जिसमें आपको हनुमान जी दिखाई दे रहे हैं। नीचे कमेंट बॉक्स में Jai Hanuman ज़रूर लिख कर जाइएगा। अगर आपको आज लगता है कि ये वीडियो आपसे कनेक्ट हुआ है तो आप फॉलो भी कीजिएगा। और आज की रीडिंग का जो टॉपिक आपने पढ़ ही लिया है, टॉपिक यही है कि आपका आने वाला समय कैसा होगा, क्या गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है आने वाले समय से। बहुत ध्यान से देखिए, विश्वास के साथ देखेंगे तो ये कार्ड्स आपके लिए काम ज़रूर करेंगे। अगर विश्वास है तभी, अगर नहीं है तो फिर नहीं, ठीक है। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। विश्वास में बहुत शक्ति होती है, विश्वास सब कुछ है। अगर विश्वास है तो सब है, नहीं है तो नहीं है। विश्वास बना के रखिए जीवन में, बहुत ज़रूरी होता है ये। आपके सामने यहाँ पर तीन नंबर हैं, बहुत ध्यान से देखिए और अपने जीवन के बारे में सोचिए। जो भी कुछ आपके जीवन में चल रहा है, जो भी प्रॉब्लम्स हैं या जो भी कुछ है, आने वाला समय आपका कैसा होगा, क्या गुड न्यूज़ आपको मिलेगी, बहुत ध्यान से इस वीडियो को सुनिएगा। कमेंट नहीं करते हैं तो कमेंट ज़रूर किया कीजिए। आइए आज हम देखते हैं कि आपका आने वाला समय कैसा है, आपका भविष्य कैसा है, यूनिवर्स का क्या संदेश है, जिस शक्ति में भी आपको विश्वास है, आस्था है, श्रद्धा है, वो शक्ति आपसे क्या कहना चाहती है, वो शक्ति आपको क्या बताना चाहती है कि आपको क्या करना चाहिए अपने जीवन में, आपका जीवन में जो आने वाला जो समय है वो कैसा होगा, साथ में क्या गुड न्यूज़ मिल सकती है, क्या जिसका इंतज़ार आप कर रहे हैं वो चीज़ आपका, वो काम आपका पूरा होने वाला है, अगर नहीं तो क्यों नहीं पूरा होने वाला, ये सब कुछ देखेंगे एक तरीके से आपके आने वाले समय के लिए है। टाइमलेस वीडियो है, आप कभी भी इस वीडियो को देखें, विश्वास के साथ देखेंगे तो ज़रूर आपसे कनेक्ट होगा। और बहुत सारे लोग मेरे नाम से कमेंट करते हैं, व्हाट्सअप नंबर शेयर करते हैं, तो मैंने अपना नंबर कभी शेयर नहीं किया है और ना ही मैं पर्सनल रीडिंग यूट्यूब से लेती हूँ। इस बात का ध्यान आप हमेशा रखिएगा। अगर आप फिर भी अगर इन सब चक्करों में पड़ते हैं तो फिर इसमें ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि मैंने बहुत बार आपको ये बात बताई है। आपको मेरे वीडियो में एक डिस्क्लेमर भी दिखाई देता है, जिसको अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं कभी भी यूट्यूब से पर्सनल रीडिंग ना लेती हूँ, ना आगे चल के मैं ऐसा कुछ करने वाले भी नहीं हूँ। अगर होगा तो मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म करूँगी, लेकिन फ़िलहाल तो अभी ऐसा कुछ नहीं है। तो अगर आपको कोई नंबर शेयर करता है मेरे नाम से तो सब फेक है, फ्रॉड है। मेरा एक यही चैनल है Sunlight TL Vandana, और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, सेम नाम से आपको हम वहाँ भी मिलेंगे Sunlight TL Vandana, तो वहाँ भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। शॉर्ट्स वीडियो देखने के लिए, थोड़ा एंटरटेनमेंट टाइप की वीडियो देखने के लिए आप मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं। बाकी डिटेल में अगर आपको वीडियो देखना है तो आप मुझे यूट्यूब पे ही फॉलो करें, ठीक है। नाम तो आप जानते ही हैं चैनल का, Sunlight TL Vandana. Timeless video है, आप इसको बहुत ध्यान से देखिएगा। जनरल रीडिंग है, सभी लोग देख सकते हैं, जिनके साथ कनेक्ट हो जाए वो इसको फॉलो भी कर सकते हैं। आज का जो टॉपिक है वो आपका समय कैसा होगा, साथ में क्या गुड न्यूज़ मिलेगी, यूनिवर्स की तरफ से क्या गाइडेंस है। Jai Shree ram, Jai Hanuman ji कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर जाइएगा। तो चलिए अब हम देखते हैं हमें क्या पता चलता है। आपके सामने यहाँ पर तीन नंबर Number first, number second, number third, तीन नंबर आपके सामने हैं। आपने जो नंबर चुना था बस उसी नंबर की रीडिंग को देखिएगा। आज हम देखने जा रहे हैं कि आपका आने वाला समय कैसा है, क्या गुड न्यूज़ आपको मिलेगी। तो पहला कार्ड जो आ रहा है वो है किंग ऑफ कप का। तो जिसने भी फर्स्ट नंबर चुना था ये जानने के लिए कि आपका आने वाला समय कैसा है, आने वाला समय आपके हिसाब से बहुत पॉजिटिव है, आपके जीवन के लिए बहुत पॉजिटिव है। न्यू चांस आपको मिलेगा अगर आप नए चांस का इंतज़ार कर रहे हैं, एक उम्मीद है। रिलेशनशिप के भी यहाँ चांसेस बन रहे हैं आपके जीवन में। अगर आप किसी नए पर्सन का इंतज़ार कर रहे हैं तो वो इंसान आपके जीवन में आने वाला है। अगर आप सेम पर्सन का इंतज़ार कर रहे हैं तो सेम पर्सन आपके जीवन में फिर से आने वाले हैं। रीयूनियन का कार्ड भी है यहाँ पे, न्यू रिलेशनशिप दिख रहा है, फिर से एक स्टार्ट दिखाई दे रहा है, बहुत पॉजिटिव स्टार्ट दिखाई दे रहा है। नंबर फर्स्ट आपने चुना है, आपका जो आने वाला समय है बहुत पॉजिटिव है, आपको बहुत अच्छा महसूस होगा, बहुत आप अपने आप को एक शांत महसूस करेंगे जो अब तक आप नहीं कर पा रहे थे। एक उम्मीद और बहुत पॉजिटिव उम्मीद आपको मिलेगी, कुछ ऐसा होगा आने वाले समय में। एक हफ्ते में काफ़ी अच्छा चेंज आप देखने को आपको मिलेगा, एक दिन में भी मिल सकता है। जब आप इस वीडियो को सुन रहे हैं ना, उसके बाद से आप समय देखिएगा, बहुत जल्दी आपके लिए बहुत पॉजिटिव हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे सफलता भी बहुत लोगों को मिल जाएगी। कुछ लोग परेशान हैं किसी चीज़ को लेके, तो आपको परेशान नहीं होना है क्योंकि अभी जो है ना आपके हाथ में सफलता दिख रही है मुझे। आप काफ़ी समय से किसी चीज़ को लेके परेशान रहे हैं, उस चीज़ में आपको सफलता मिल जाएगी। ये आपकी परिश्रम है, आपका संघर्ष है, जिसके बाद आपको ये सफलता मिलेगी। देखिए नंबर फर्स्ट आपके लिए सन का भी कार्ड आ रहा है। तो किसी भी प्रकार का अगर मन में डाउट चल रहा है आपके, किसी भी प्रकार का कि हो सकता है कि ना हो, हो सकता है कि ऐसा ना हो, वैसा ना हो, लेकिन नहीं, वो डाउट अपने मन से निकाल दीजिए क्योंकि सफलता यहाँ मुझे दिख रही है। बहुत सारे लोगों के लिए जॉब में है, बहुत सारे लोगों के लिए प्रमोशन में है, बहुत सारे लोगों का काम फंसा हुआ है, बहुत सारे लोगों की कुछ इच्छाएं हैं जो उनको लगता है कि नहीं पूरी होंगी, ठीक है। लेकिन मुझे तो यहाँ दिख रहा है कि आने वाले समय में आप बहुत अपने आप को कंट्रोल में रख पाएंगे, बहुत शांत रह पाएंगे, बहुत ज़्यादा सुकून महसूस करेंगे, बहुत पॉजिटिव एनर्जी आपके जीवन में आ रही है। आपके लिए क्या गाइडेंस है यूनिवर्स की तरफ से? तो देखिए यहाँ जजमेंट का कार्ड है। जो भी कुछ होगा ना वो आपके भले के लिए होगा, ईश्वर की तरफ से आपके लिए यही आदेश है। तो उसको एक्सेप्ट करना आप सीखें। आपने सीखा भी है, आप एक ऐसे इंसान हैं जो जीवन में बहुत विपरीत परिस्थितियों में भी अपने आप को आपने संभाल के रखा है, ठीक है। हर चीज़ आपने एक्सेप्ट की है, अपनी गलतियों को माना है, उस पर काम किया है, उस पर सुधारा है, तो आपके जीवन में कभी कुछ बुरा नहीं होगा। और जो भी होगा ना, यकीन मानिएगा आपके भले के लिए होगा। तो जजमेंट का कार्ड है, जो भी कुछ है ना ज़्यादा मत सोचिए। ईश्वर चाहते हैं कि आप सब कुछ अपना, मतलब एक होता है ना कि एक सोच होती है जो छोड़ देनी चाहिए, समर्पित कर दीजिए, ठीक है। जिस शक्ति में भी आपको विश्वास है उस शक्ति में सब कुछ अपना, जितना भी आपका दुख है, जितनी भी चिंता है, जितना भी भय है, समर्पित कर दीजिए। बस शांत हो जाइए और फिर देखिए आपके जीवन में कितना उजाला हो जाएगा। उम्मीद आप मत कीजिए वक्त से पहले किसी चीज़ को पाने की। जजमेंट का कार्ड है, नेचुरल है, जो भी कुछ होगा, जितना आपका परिश्रम रहा है उसका परिणाम आपको ज़रूर मिलेगा, जितना आपका संघर्ष रहा है उसका उसकी सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। जजमेंट का कार्ड है, आपके साथ न्याय होगा, अन्याय कभी नहीं होगा। यूनिवर्स की तरफ से यही आदेश है। आप अपने जीवन को एक नए सिरे से स्टार्ट भी कर सकते हैं, एक नई शुरुआत, एक न्यू एनर्जी के साथ आप अपने किसी काम में लगना चाहते हैं तो लग सकते हैं, इसमें आपको सफलता मिल जाएगी। जो भी कुछ आप अपने जीवन में देखें उसको एक जैसे इस तरीके से देखिए कि अभी आपने जीवन की स्टार्ट किया है, कभी ये मत सोचिए कि आपने जो पहले किया था वो आपके साथ हो रहा है। नहीं, हर एक दिन नया है, हर एक पल नया है, क्योंकि ये दोबारा कभी नहीं आएगा। जिस उम्र में आप हैं ये उम्र आपके जीवन में कभी दोबारा लौट कर नहीं आएगी। उसी तरीके से हर एक दिन आपके जीवन में कभी लौट कर नहीं आएगा। हर एक दिन नया दिन है, तो हर एक दिन नई उम्मीद के साथ आता है, तो वो चीज़ आपको एक्सेप्ट करनी चाहिए। पुराना कुछ नहीं सोचना चाहिए। अगर आप पुराना सोचेंगे तो फिर आपको बार-बार अपने आप में एक उदासी महसूस होगी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको नहीं करनी है। यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए गाइडेंस यही है कि अपने आप को हमेशा मोटिवेट रखें, आगे का सोचें, जो बीत गया है उसके बारे में बिल्कुल भूल जाएं, और जो नया है, जो आगे है, उसके बारे में आप क्या अच्छा कर सकते हैं उसके बारे में योजनाएं बनाएं। एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, अगर आप ऐसी सोच रखेंगे तो आपको बहुत जल्दी बहुत पॉजिटिव परिवर्तन देखने को मिलेगा। तो आने वाला समय मैंने आपको बता दिया है, गाइडेंस भी मैंने आपको बता दी है। उम्मीद करते हैं कि अगर आपसे वीडियो कनेक्ट होगा तो आप इसको फॉलो भी करेंगे। जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं बहुत विश्वास के साथ अगर आप देख रहे हैं तो आपके साथ कनेक्ट ज़रूर होगा। आइए देखते हैं हम नंबर सेकंड जिसने भी चुना है, आपके जीवन में जो आने वाला वक्त है वो कैसा है। साथ में अगर आप कमेंट नहीं करते हैं तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया कीजिए, एनर्जी कनेक्ट रहेगी, जो भी कुछ आप चाहते हैं वो ज़रूर आपको मिलेगा। नीचे कमेंट बॉक्स में आज Jai Shree ram Jai Hanuman ज़रूर लिख कर जाइएगा। आइए देखते हैं आपका आने वाला समय कैसा है। देखिए यहाँ आपके लिए नंबर सेकंड, डरने की ज़रूरत नहीं है। अब कार्ड देख के आप ये मत सोचिएगा कि ये कैसा कार्ड आ गया। आने वाला समय आपके लिए टेन ऑफ सॉर्ट्स का कार्ड आ रहा है। बहुत तेज़ी से आपको कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी, उसमें आपको बहुत निराशा भी होगी। चीज़ें क्या हो सकती हैं, किसी इंसान पे आपने बहुत भरोसा किया है, बहुत भरोसा आपको लगा ये इंसान आपका सबसे ज़्यादा शुभचिंतक है, सबसे ज़्यादा करीबी है, लेकिन वो इंसान आपको कुछ ऐसी बातें कह देगा जिससे आपको लगेगा कि ये क्या हो गया, ये कैसे ऐसा इस इंसान ने मेरे साथ किया। तो आप थोड़ा सा भय में आ जाएंगे, थोड़ा सा डरेंगे, आपको लगेगा कि आपका जीवन समाप्त हो गया। टेन ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी आ रही है, क्यों आ रही है अभी और हम देखेंगे, लेकिन आने वाला समय आपके सामने कुछ चीज़ें सामने लाकर रखेगा, कुछ हकीकत आपके जीवन की जो शायद आप भ्रम में थे अब तक। आपकी सोच में आप अपने आप को बहुत हारा हुआ महसूस करेंगे, आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाएंगे कुछ समय के लिए। समय जो होगा वो आठ से दस घंटे का होगा, ये भी नहीं कह रही हूँ मैं कि वो काफ़ी समय तक ये चीज़ें आप महसूस करेंगे। हो सकता है बहुत सारे लोगों के साथ ये चीज़ चल रही है, ठीक है।
कुछ एक आध घंटे से आप अपने जीवन में बहुत ज़्यादा निराशा महसूस कर रहे हैं, तो ये जो समय रहेगा ये ज़्यादा से ज़्यादा दस घंटे का समय होगा, इससे ज़्यादा का समय नहीं यहाँ मुझे दिख रहा है, ठीक है। उससे कम का भी हो सकता है। उतने समय में आपको लगेगा कि जैसे कि बस आपने अपने जीवन में जो पाया था सब खो दिया है, ठीक है। लेकिन उसके बाद का जो समय होगा वो देखते हैं कैसा है, यूनिवर्स की तरफ से हमें क्या पता चलता है। यहाँ जजमेंट का कार्ड है, देखिए जो भी इंसान आपके साथ बुरा करेगा या जो भी स्थिति आपके साथ बुरी होगी, उसके बाद आपके जीवन में रोशनी ही रोशनी है। यहाँ पे फूल का कार्ड, एक न्यू स्टार्ट दिखाई दे रहा है, यानी कुछ चीज़ें आपके सामने हकीकत लाई जाएंगी, उसको आपको एक्सेप्ट करना होगा, मानना होगा, अपनी गलतियों को मानना होगा, उस पर काम करना होगा, उसके बाद आपके साथ न्याय ज़रूर होगा। फूल का भी कार्ड आ रहा है, यानी आने वाला समय जो है ना वो बहुत अच्छा होता जाएगा, लेकिन शुरुआत अभी जो आपकी थोड़ी सी होगी ना, थोड़ा सामने आपको दिखेगा कुछ ऐसा कि अरे ये मतलब कैसे ऐसे हो गया, ठीक है, थोड़ा आपको ज़मीन पे लाया जाएगा। और देखिए फिर मैजिशियन का कार्ड है, ये इसलिए होगा क्योंकि आप जीवन में कुछ ऐसा कर रहे हैं या फिर आपने ऐसी कुछ सोच बना ली है जिसकी वजह से आपको आप गलत रास्ते पे जा रहे हैं, गलत सोच में जा रहे हैं, अपने जीवन को गलत तरीके से आप समझ रहे हैं या किसी इंसान के बारे में आप गलत समझ रहे हैं, किसी भ्रम में आके समझ रहे हैं, या कोई आप ऐसा काम में कर आप लग गए हैं जिसमें आपको लगता है कि इस काम से मुझे बहुत फ़ायदा हो जाएगा, बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाएगा, लेकिन नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है। जीवन में परिश्रम ही सबसे ज़्यादा आपको फ़ायदा देगा। अगर आप परिश्रम करेंगे, संघर्ष करेंगे, तो वही आपके जीवन की सबसे बड़ी सफलता होगी। उसके बाद दिख रहा है कि जब आप आगे बढ़ेंगे थोड़ा समय, मतलब कल परसों का समय जो होगा, टाइमलेस वीडियो जब भी आप देखेंगे उसके बाद का ही समय है, ये आपके प्रेजेंट टाइम की सिचुएशन चल भी रही है, अगर नहीं चली है तो कुछ एक आध घंटे में आपको ये चीज़ महसूस होगी कि आपने सब कुछ खो दिया, इंसान पे भरोसा किया, उसने धोखा दे दिया, कोई बात ऐसी कह दी जिससे आपको लगा कि बस सब कुछ खत्म हो गया है, लेकिन ये ख़त्म होने के बाद ही नई शुरुआत होती है, ठीक है। तो फिर जजमेंट का कार्ड ज़रूर होगा आपके सामने, आपको सब कुछ सही गलत सब कुछ आपके मन में आएगा कि क्या आपकी गलती क्या नहीं गलती। उसके बाद आप फिर से अपने जीवन की एक न्यू स्टार्ट करने की कोशिश करें कर रहे हैं। यहाँ पर चैरियट का कार्ड है, अपने अंदर आप बहुत आत्मविश्वास महसूस महसूस करेंगे एक हफ्ते के अंदर, देखिएगा। थ्री ऑफ कप की एनर्जी है, जो काम में अपने आपने दिमाग लगा रहे हैं उस काम में आपको सफलता भी मिलेगी, सबके साथ से मिलेगी, सबके विश्वास से मिलेगी। इमेजिनेशन का भी कार्ड है, आपके पास वो सब कुछ है जिससे आप अपने जीवन को बदल सकते हैं। बस ज़रूरत है कि आप अपने कुछ ऐसी सोच है जिसको आप पैदा कर रहे हैं, आपके अंदर है नहीं वो सोच, आप लोगों का सुन के या फिर देख के या समझ के, कभी-कभी क्या होता है ना, हम कुछ मूवीज़ देख लेते हैं, उसमें कुछ डायलॉग होते हैं, कुछ बातें होती हैं, फिर उसी के हिसाब से अपने जीवन को हम इमेजिन करने लगते हैं, लोगों के बारे में विचार बनाने लगते हैं, लेकिन हकीकत ये नहीं होती है। मूवीज़ कम देखा कीजिए, मैं तो नहीं देखती हूँ, मुझे मुझे अभी ये भी नहीं पता कि मैंने लास्ट टाइम मूवी कब देखी थी, पाँच छः साल हो गए शायद मैंने कोई मूवी देखी होगी, क्योंकि ये हमारे जीवन पे बहुत गहरा असर डालती है। तो कोशिश कीजिए कि मूवीज़ वगैरह से थोड़ा दूर रहा कीजिए अगर आपको अपने जीवन में कुछ करना है तो, ठीक है। क्योंकि यह मुझे लगता है, देखिए मेरी सोच है, मैं यहाँ ये नहीं कह रही हूँ कि आप बिल्कुल से मूवी मत देखिए, लेकिन हाँ देखिए, एंटरटेनमेंट के लिए देखिए, लेकिन उसको अपने जीवन में मत उतारिए।
क्योंकि यहाँ पे किसकी लाइफ में क्या हो रहा है वो आपके डायलॉग जो होते हैं मूवीज़ के वो नहीं तय करेंगे। पेज ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, जीवन आपका बहुत रिस्क पे चलता है, तो थोड़ा सा उसको व्यवस्थित कीजिए। हर समय अगर आप रिस्क को लेके चलेंगे तो परेशान रहेंगे। व्यवस्थित करने का मतलब ये है कि अगर आप जान रहे हैं कोई चीज़ है उसके लिए आपको समय देना है तो समय से समय दीजिए उसको, एकदम उसको एकदम रिस्क पे लेके जाने की ज़रूरत क्या। अगर मान लीजिए आपका एग्ज़ाम है और आपको पता है कि आपका तीन महीने में एग्ज़ाम होने वाला है, आपको पता है ये चीज़, लेकिन आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, रिस्क पे आप चल रहे हैं और एकदम लास्ट मोमेंट पे आपको पढ़ाई समझ में आ रही है, तो फिर आप अपने जीवन को रिस्क में डाल रहे हैं ना, उसके प्रॉब्लम आप ही को होगी, किसी और को तो नहीं होने वाली है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर आपने कुछ प्लान किया है तो उसको प्लान को समय लेके चलिए, उसके हिसाब से अपने प्लान में आप सफल ज़रूर हो जाएंगे, लेकिन रिस्क पे मत चलिए। आइए देखते हैं यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या गाइडेंस है। यहाँ पे देखिए नाइन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। यूनिवर्स आपसे चाहती है कि आप फील करें, महसूस करें, अपनी गलतियों को समझें, एक्सेप्ट करें, ठीक है, मंथन करें, आत्ममंथन करें, सोचें, विचार करें, अपनी गलतियों को मानें कि हाँ ये मेरी गलती है, आप गलत कर रहे हैं, इस बात को आप नहीं समझ रहे हैं, आपको समझाया जाएगा, हर तरीके से समझाया जाएगा। देखिए यहाँ पे आपके लिए टेन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी आई है, यहाँ पे आपको नाइन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी भी आ गई है। आपको आने वाले समय में बहुत कुछ एहसास होने वाला है। कुछ आठ नौ घंटे आपके जीवन के जो होंगे आपको बहुत कुछ सिखाएंगे, बहुत कुछ समझाएंगे। यूनिवर्स की तरफ से ये चीज़ है। सिक्स ऑफ कप, आप अपने फैमिली को इग्नोर कर रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो अपने बुज़ुर्गों को इग्नोर कर रहे हैं या फिर उनसे गलत तरीके से बात कर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं। घर में अगर आपके जानवर हैं तो आप उनको इग्नोर कर रहे हैं। कुछ चीज़ें हैं जो आपको लग रहा है कि नहीं मुझे ये चीज़, एक मैं की भावना आ जाती है, ईगो आ जाता है, इंसान चीज़ों को इग्नोर करना स्टार्ट कर देता है, बातें सही से नहीं करता है, बदतमीजी से बातें होने लगती हैं घरों में लोगों की। तो इन सब चीज़ों का आप ध्यान दीजिएगा। अपने जीवन की समस्याएं आपकी ठीक हैं, वो तो हैं, बनी हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने आसपास के लोगों को डिस्टर्ब करें, उनका माइंड डिस्टर्ब करें। देखिए टेन ऑफ पेंटिकल, जब तक आप अपने परिवार को खुश नहीं रखेंगे, जब तक आप अपने परिवार के साथ अच्छा नहीं बनाएंगे, तब तक आपको जीवन में वो खुशी महसूस नहीं होगी जो आप महसूस करना चाहते हैं। आपकी खुशी आपके परिवार के साथ है। थ्री ऑफ पेंटिकल का भी एनर्जी यहाँ पे है। आपके परिवार को आपकी ज़रूरत है तो आपको अपने परिवार की साथ देना चाहिए। यहाँ पे आप यहाँ पे कुछ गलती कर रहे हैं। देखिए नंबर सेकंड, अगर आप मानते हैं इस बात को तो प्लीज़ मानिए, आपकी जो समस्या है ना उसका समाधान आपको आत्ममंथन से मिलेगा। जब तक आप अपनी गलती नहीं मानेंगे तब तक आप जीवन में उस चीज़ को नहीं प्राप्त कर पाएंगे जो चीज़ आप अपने जीवन में चाहते हैं कि आपको मिल जाए। आपके कार्ड से मुझे बस यही पता चल रहा है कि आप गलत कर रहे हैं और यूनिवर्स चाहती है कि आप आत्ममंथन करें, अपनी गलतियों को मानें, एक्सेप्ट करें, आपके जीवन में तुरंत उजाला आ जाएगा। ठीक है, जिस दिन आपने ये चीज़ मान ली कि हाँ मैं गलत हूँ, हाँ मैंने गलत किया है, हाँ मेरी गलत सोच है, हाँ मेरी इंटेंशन गलत रहती है, हम गलत करते नहीं लेकिन इंटेंशन हमेशा गलत होती है। देखिए आप किसी का गलत कर तो रहे हैं, आप सामने से दिखा रहे हैं कि मैंने, मेरी कोई ऐसी इच्छा नहीं है, लेकिन इंटेंशन आपकी जो है ना वो किसी से छुपेगी नहीं, ईश्वर से तो नहीं छुपेगी। अगर आपकी इंटेंशन जाहिर आपके काम में गलत है तो फिर आपको उसका परिणाम ज़रूर मिलेगा। तो जो भी कुछ आप सोचते हैं ना, विचार अपने, उसको थोड़ा शुद्ध कर लीजिए, रोशनी ही रोशनी जीवन में होगी, उसे कोई रोक नहीं सकता। जिस दिन आपने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया, बस उसी दिन आपकी रोशनी आपके जीवन में आ जाएगी। वो अगर आप एक आध घंटे में एक्सेप्ट कर लेते हैं तो एक आध घंटे में आपको अपने जीवन में शांति मिल जाएगी, नहीं एक्सेप्ट करेंगे सालों लग जाएंगे। देखिए आज की रीडिंग आपको हो सकता है बुरी लगे, लेकिन आपकी कार्ड्स की जो एनर्जी थी मुझे वही बतानी थी, मैंने बताया। ठीक है, आइए अब हम देखते हैं नंबर थर्ड हमें क्या पता चलता है आपके जीवन में आने वाला समय कैसा है, क्या गुड न्यूज़ आपको मिलेगी, जीवन कैसा रहने वाला आने वाले समय में। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपना प्यार दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में Jai Shree ram Jai Hanuman ज़रूर लिख के जाइएगा। किंग ऑफ पेंटिकल की एनर्जी आ रही है। नंबर थ्री, आपका जीवन बहुत आने वाला समय बहुत अच्छा है, बहुत व्यवस्थित है और बहुत सुखमय रहेगा और एक तरीके से आप एक अपने आप को बहुत ज़्यादा मजबूत स्थिति में पाएंगे। ठीक है, मतलब ऐसा लगेगा कि हाँ जो खुशी आपके जीवन में आ रही है वो परमानेंट है और ईश्वर की तरफ से आपके ऊपर ये ब्लेसिंग्स हैं कि आपने ये जो मेहनत की है उसका परिणाम आपको अपने जीवन में मिल रहा है। किंग ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है, अपने आप को आप बहुत अच्छा महसूस करेंगे, महसूस तो करेंगे ही करेंगे, लेकिन आपके साथ आने वाला समय जो है वो बहुत अच्छा भी होगा। पैसों को लेके काफ़ी अच्छा होगा, अथॉरिटी को लेके काफ़ी अच्छा होगा, इज्जत बढ़ेगी आने वाले समय में, लोग आपकी बातों को समझेंगे, आपके साथ बात करना चाहेंगे, रहना चाहेंगे, आपसे खुश रहेंगे लोग। ठीक है, और आपको एक राजा की तरह देखेंगे कि हाँ अगर आपने आशीर्वाद दिया तो फिर जीवन सफल, ऐसा वाला सिचुएशन रहने वाली है आपके आने वाले समय में। और ये जो स्थिति रहेगी वो काफ़ी समय तक बनी रहेगी। अब आपके ऊपर है ना, कोई भी स्थिति अगर जीवन में है तो आपकी किसी वजह से है, तो जब तक वो वजह रहेगी तब तक वो स्थिति रहेगी। आपने अच्छा किया है, अच्छा करते रहेंगे तो जीवन सुख में रहेगा, बुरा करेंगे तो बुरा का परिणाम तो मिलेगा ना। जजमेंट का कार्ड है, इसलिए यही है कि आपके जीवन में जो भी कुछ हो रहा है वो आपके अच्छे कर्मों की वजह से होगा, हो रहा है। आने वाला समय आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आ रहा है। पैसों की काफ़ी ज़्यादा यहाँ मुझे तरक्की दिख रही है। आप जीवन में जो भी कुछ प्राप्त कर रहे हैं अपनी मेहनत से प्राप्त कर रहे हैं और ये बढ़ता ही चला जाएगा। ठीक है, इसे कोई रोक नहीं सकता है। पूरा पेंटिकल की एनर्जी भी है और आने वाले समय में आप बहुत पैसे, प्रॉपर्टी, ज़मीन जायदाद यहाँ मुझे दिख रहे हैं आपके हिस्से में आने वाले हैं या फिर आप खरीदने वाले हैं और आप बचाएंगे भी, भी बहुत अच्छा है। आप अपने ऊपर ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, अपने लिए सामान लेना, कपड़े और मेकअप वगैरह, अगर फीमेल हैं तो, अगर नहीं भी हैं तब भी आप अपने लिए काफ़ी कुछ कर रहे हैं, लेकिन ये चीज़ आप लोगों से जाहिर नहीं होने दे रहे हैं। पेज ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है, आपको जीवन में देखिए एक, एक परमानेंट सुख आने वाला है।
ठीक है, परमानेंट जो खुशियाँ आने वाली हैं वो परमानेंट आने वाली हैं और बहुत सारे लोगों के साथ ये चीज़ें हो भी रही हैं। आप अपने आप को बहुत एक अंदर से बहुत मजबूत स्थिति में पा रहे हैं। आपको ये पता है कि आपका भविष्य बहुत अच्छा है, आपको ये पता है कि आपके कर्म बहुत अच्छे हैं, आप बिल्कुल निश्चिंत हो चुके हैं कि अब आपके साथ बुरा नहीं होने वाला क्योंकि आपने अपने कर्मों को अच्छा कर लिया है। तो जब एस ऑफ कप की एनर्जी है आपके जीवन में, जो आपके लाइफ पार्टनर होंगे या लव पार्टनर होंगे, जो रिलेशनशिप आपका है वो बहुत पॉजिटिव है, तो वहाँ से काफ़ी ज़्यादा आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। आपके जीवन में काफ़ी सब कुछ पॉजिटिव मुझे यहाँ बहुत दिख रहा है, यानी आने वाला समय आपके लिए बहुत अच्छा है। सेवन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी भी है क्योंकि आप बहुत दिमाग से तेज व्यक्ति हैं, बहुत प्लान करके चीज़ों को चलते हैं। सेवन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, यहाँ बहुत कुछ आपके दिमाग में चलता रहता है, उसके हिसाब से आप आगे बढ़ते हैं तो आप सफल हो जाते हैं। तो सही भी है, यहाँ दिख रहा है, यहाँ पे ten of ten of wands की भी एनर्जी यहाँ पर है। तो आने वाला समय आपके लिए बहुत अच्छा है। गुस्सा थोड़ा सा अगर आप कंट्रोल में रख सकेंगे तो आपके लिए बहुत बेहतर हो जाएगा, लेकिन गुस्सा अगर करेंगे तो थोड़ा डिस्टर्ब आप रहेंगे। आइए देखते हैं यूनिवर्स की तरफ से क्या आपके लिए गाइडेंस है। सिक्स ऑफ पेंटिकल की यहाँ एनर्जी है। पैसे को गलत जगह इन्वेस्ट नहीं करना है, पैसों को बचाना है जिससे कि आप आगे जीवन में और तरक्की कर पाएँ। एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, रुकना नहीं है, बढ़ते रहना है। जो भी काम आप कर रहे हैं आपका, आपको सफलता मिलेगी। थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, जो आप चाहते हैं वो काम भी आपका हो जाएगा, लेकिन थोड़ा समय दीजिए डिवाइन को, थोड़ा समय दीजिए ईश्वर को, वो समय समय से होगा, वो काम आपका समय से ही होगा, उससे पहले नहीं। नाइन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, थोड़ा परेशान हो सकते हैं, जो टाइम लगेगा उससे, जो आपका काम है ना, जो आप एक इच्छा अपने मन में रखे हैं वो बड़ी इच्छा है आपकी, उसको पूरा होने में समय लगेगा, आपसे इंतज़ार नहीं हो पा रहा है। तो ईश्वर की तरफ से ये आपके लिए है कि देखिए इंतज़ार कीजिए, जो आपके हिस्से का है, जो आपके भाग्य का है, वो चीज़ आपको ज़रूर मिलेगी, आपको परेशान नहीं होना। लेकिन फिर भी नाइन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, आप परेशान होंगे, आपको चिंता होगी, फिक्र होगी, किसी की याद आ रही होगी, हो सकता है रिलेशनशिप में हो और आप चाहते हो कि इंसान से मिलना है, आपको शादी करना है, जो भी कुछ होगा, ठीक है, लेकिन आप इंतज़ार कर रहे हैं किसी चीज़ का, आप चाहते हैं वो चीज़ आज की आज हो जाए, लेकिन उसमें समय लगेगा, तो इसलिए आपको थोड़ा सा अपने आप पे कंट्रोल रखना। एट ऑफ कप की एनर्जी है, जो भी कुछ होगा ना वो एक परमानेंट चेंज लेकर आएगा, वो अभी की बात नहीं है, वो थोड़े समय की बात है, लगभग लगभग ढाई तीन महीना या चार पाँच महीना, उससे पहले आपको थोड़ा सा अपने आप पे कंट्रोल रखना है। एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, मन से सोचना है, अपने कर्म अच्छे रखने हैं, फिर आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। जीवन में दो तीन चीज़ों का हमेशा ध्यान रखिएगा, अपने कर्म अच्छे रखिएगा, अपने विचार अच्छे रखिएगा, दूसरों के प्रति कभी अपनी जो एक इंटेंशन है ना उसको गलत मत रखिएगा। अगर आपने ये सब चीज़ें अगर ध्यान दी तो आप जीवन में हमेशा सुखी रहेंगे, चाहे जितने में भी रहें, लेकिन आप सुख सुख ज़रूर आपको मिलेगा जीवन में, ठीक है। कभी किसी के लिए बुरा मत सोचिए, कोई अगर आपके साथ बुरा कर भी रहा है तो उसको छोड़ दीजिए, ईश्वर सब देखते हैं, वो सबका पर एक दिन एक ना एक ना एक ना एक दिन सबका जो कहते हैं ना कि ये सबका हिसाब होता है, तो वो होगा। अगर आपके साथ कोई बुरा कर रहा है तो करने दीजिए, वहाँ से शिक्षा लीजिए और आगे बढ़ जाइए। और जो आपके साथ बुरा कर रहा है, ईश्वर देख रहे हैं। कहते हैं कि जो ईश्वर जो सज़ा देते हैं ना, उस हद तक की सज़ा आप नहीं दे पाएंगे, इसीलिए कहते हैं। लेकिन हाँ, आपका आने वाला समय बहुत अच्छा है, आप पॉजिटिव रहिए, लोगों के बारे में सोचना थोड़ा कम कीजिए, अपने जीवन पे ध्यान ज़्यादा दीजिए। उम्मीद करते हैं कि आपको आज की वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.